शिक्षा सुधार रोजगार के इस यूट्यूब चैनल पे मैं नीरज आप सभी का स्वागत करता हूं और NIOS डीएलएड अभ्यर्थियों के लिए आ रही है बड़ी खबर पटना गर्दनी बाग से। डीएलएड अभ्यर्थियों का अनशन पटना गर्दनी बाग में प्रारंभ हो गया है और अभ्यर्थियों की बड़ी मांग है कि बिहार शिक्षक बहाली में NIOS डीएलएड अभ्यर्थियों को मिले मौका। NIOS डीएलएड अभ्यर्थी पिछले कई दिनों से इस बात को पुरजोर तरीके से उठा रहे थे कि अगर सरकार उनकी बात नहीं मानती है तो आमरण अनशन किया जाएगा। ऐसे में बड़ी बात यह भी है कि पटना हाई कोर्ट में NIOS डीएलएड अभ्यर्थियों का केस लंबित है और अंजना मिश्रा की बेंच में ये केस लंबित है। जल्द सुनवाई की बात कही जा रही है, पर बेंच बदलने के कारण सुनवाई थोड़ी ढीली हुई है। पहले अनिल कुमार उपाध्याय की बेंच में ये केस था और अभ्यर्थियों को पूर्ण उम्मीद थी कि S TET 2019 पीड़ित अभ्यर्थियों को जिस तरह आठ साल की छूट का आदेश आया है पटना हाई कोर्ट से, उसी तरह NIOS डीएलएड अभ्यर्थियों के पक्ष में भी कोई आदेश आएगा। पर अब अंजना मिश्रा की बेंच में केस है और केस बहुत ढीले तरीके से चल रहा है। अभ्यर्थियों में आक्रोश है और अभ्यर्थी शिक्षा विभाग से मांग कर रहे हैं कि उनकी बात को मानी जाए, क्योंकि एनसीटीई ने 18 महीने के कोर्स को वैलिड किया है। ऐसे में जो भी अभ्यर्थी हैं वो पटना गर्दनी बाग में एकजुट होकर भूख हड़ताल पर बैठे हैं। सरकार का जवाब आना अभी बाकी है और अभ्यर्थी डटे हैं गर्दनी बाग में। आइए हम आज के अखबार की प्रति आपको दिखलाते हैं और क्या लिखा है अखबार ने इस संबंध में वो भी हम आपको पढ़कर बताते हैं। लिखा है कि डीएलएड शिक्षक संघ ने डीएलएड डिग्री को मान्यता दिलाने के लिए शनिवार को गर्दनी बाग में धरना दिया। संघ के सत्यम कुमार, प्रीति, श्वेता, सोनू, आशीष, लोकेश ने कहा कि हम लोगों को बिहार शिक्षक बहाली नियोजन में 2019 में शामिल होने से वंचित किया जा रहा है। बिहार सरकार का इस मुद्दे पर उदासीन रुख होने के कारण हम लोगों को अपनी संवैधानिक मांगों को सरकार के सामने रखने के लिए अनशन एवं धरना के लिए मजबूर होना पड़ रहा है। अब सरकार इस पर क्या रुख लेती है ये भी देखने वाली बात होगी। इस पर जैसे ही कोई ताज़ा अपडेट हमारे पास उपलब्ध होगा हम आपको विश्लेषित करेंगे। शिक्षा सुधार रोजगार हर कदम आपके साथ। शिक्षा में सुधार हो, सभी के पास रोजगार हो, इसी नारे के साथ हम आपसे विदा लेते हैं। अगली वीडियो में फिर से मुलाकात होगी। दिवाली की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।